Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे Adani Power का जो झारखंड का प्लांट है, जहां एग्जैक्टली कोल यूज करके पावर प्रोड्यूस किया जाता है और जो पावर 100% इंडिया से एक्सपोर्ट किया जाता था Bangladesh में, अभी भी किया जा रहा है। हो सकता है कि Adani Power 7 नवंबर के बाद ये जो पावर सप्लाई है इसको कंप्लीटली कट कर दे, क्योंकि जो मेजर रीजन है 850 मिलियन डॉलर ड्यू है Bangladesh का इलेक्ट्रिसिटी बिल। और ये बिल Bangladesh को बहुत बार अल्टीमेटम भी दिया गया, बहुत बार डेडलाइन भी प्रोवाइड किया गया, मगर Bangladesh ने अपने तरफ से ना ये बिल पे किया है। On the other side Bangladesh government का कुछ अप्रोच भी नहीं रहा है कि भाई हम लोग ये बिल कब तक पे करेंगे, या फिर ऐसा कुछ Bangladesh की तरफ से सुनने को भी नहीं मिला। प्रेजेंटली अगर आप देखें ये जो टॉपिक है ये not only Indian media, ये जो टॉपिक है ये Bangladesh का जो मीडिया है ये भी अपने तरफ से कवर कर रहा है। और अगर ऐसा होता है तो आगे जाके Bangladesh के लिए बहुत सारा प्रॉब्लम खड़ा होने वाला है, क्योंकि हम लोगों को पता है कि Bangladesh का जो इकोनॉमी में थोड़ा सा भी जो सपोर्ट आता है अभी वो है आपका टेक्सटाइल इंडस्ट्री से। अब ये जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है इसके लिए आपको पावर चाहिए या फिर इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। अगर ये इलेक्ट्रिसिटी या फिर पावर नहीं मिलता है at that point of time, ये एक Bangladesh के लिए मेजर प्रॉब्लम ग्रो हो जाएगा। ऑन the other side अगर देखा जाए इस टॉपिक को लेकर बहुत सारा क्वेश्चन हम लोग के दिमाग में राइज करता है। जैसे कि पहला जो क्वेश्चन है कि भाई Adani Power जो है ये अचानक से क्या हो गया, ये इंडिया में ही पावर सप्लाई कर सकता था। आज के डेट में भी अगर हम लोग देखें इंडिया में कुछ कुछ जगह में हो सकता है कि पावर सप्लाई 24 आवर्स नहीं है, तो वहां अगर पावर सप्लाई कर देता तो अच्छा था। अचानक से Adani Power को क्या हुआ जो Bangladesh में पावर सप्लाई कर रहा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि अगर Adani Power अपने तरफ से 7 नवंबर के बाद इलेक्ट्रिसिटी Bangladesh को सप्लाई नहीं करता है तो आगे जाके क्या इसका असर इंडिया और Bangladesh का जो रिलेशन है उसमें हम लोग को देखने को मिलेगा। तीसरा क्वेश्चन है क्या ये इंडिया और Bangladesh का जो डिप्लोमेसी है या फिर इंडियन डिप्लोमेसी जो है उसी का एक पार्ट है। और फोर्थ क्वेश्चन है, जैसे हम लोग को पता है कि इंडिया अपना जो नेबरिंग कंट्री है एक्सेप्ट पाकिस्तान हर किसी को अपने तरफ से हेल्प करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग मालदीव्स को ले ले, श्रीलंका को ले ले, तो आगे जाके इंडियन गवर्नमेंट क्या अपने तरफ से Adani Power रिलेटेड जो इशू हुआ है, मतलब ये जो बिल नहीं दे पा रहा है, इसमें भी आगे जाके Adani Power के इंडियन गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करेगा या फिर ऐसा कुछ करेगा या फिर Bangladesh को हेल्प करेगा। और लास्ट जो क्वेश्चन है कि Adani Power अगर अपना जो पावर सप्लाई है वो कट कर देता है at that point of time, उन लोगों का तो प्रोडक्शन होता रहेगा, तो Adani Power आगे जाके ये पावर कौन सा कंट्री को सप्लाई करेगा या फिर कैसे ये जो फैक्ट्री है ये चलेगा, आगे क्या करेगा Adani Power. तो एक एक करके सारा क्वेश्चंस का आंसर ढूंढने का कोशिश करते हैं। पहला जो क्वेश्चन था कि Adani Power अचानक से क्या हुआ था कि अदानी अपना तरफ से इंडिया में झारखंड में अपने तरफ से जो फैक्ट्री है वो सेटअप किया। ऑन the other side ये जो फैक्ट्री सेटअप के बाद ये जो पावर है ये Bangladesh को एक्सपोर्ट कर। जब शेख हसीना Bangladesh के पीएम थी at that point of time India और Bangladesh के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था और इस एग्रीमेंट में तय किया गया था Adani Group अपने तरफ से इंडिया के झारखंड में एक coal based power plant setup करेगा, जिसमें आगे जाके जो भी इलेक्ट्रिसिटी पैदा होगा उसका 100% जो है वो एक्सपोर्ट किया जाएगा। किसको एक्सपोर्ट किया जाएगा? वो एक्सपोर्ट किया जाएगा आपका Bangladesh को।
जिससे आगे जाके Bangladesh में जो इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम है इसको रिजॉल्व कर दिया जाएगा। On the other side Indian government जो है ये एग्रीमेंट को साइन किया था। ऑन द अदर साइड 2022 में Adani Power का ये जो पावर प्लांट है इसको कमीशन किया गया। आगे जाके ये 1600 मेगाहर्ट्ज मतलब 800 मेगाहर्ट्ज के दो सेपरेट यूनिट है जहां से ये पावर प्रोड्यूस करता है और ये Bangladesh को एक्सपोर्ट करता है। ये पूरा पावर जो है Bangladesh को एक्सपोर्ट किया जाता है। इसमें कोई भी पावर इंडिया में अभी अदानी के इस प्लांट से इंडियन गवर्नमेंट या फिर इंडिया में यूज नहीं होता है। ये एक्सपोर्ट पर्पस ये प्लांट को सेटअप किया गया था। उसके बाद से ये प्लांट अपने तरफ से 100% पावर Bangladesh को भेजता रहा। और अभी अगर देखा जाए एग्जैक्टली कुछ दिन पहले जब Bangladesh का इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म हुआ उस टाइम में भी ये जो पावर प्लांट था इसका जो पैसा था ये ड्यू था। इसके अलावा भी अगर पहले देखें जब शेख हसीना थी उस टाइम में भी ड्यू था, मगर शेख हसीना के साथ इंडिया का जो रिलेशन है ये काफी अच्छा था। शेख हसीना बोला कि भाई हम लोग को कुछ टाइम दो, हम लोग जो पेमेंट है ये कर देंगे, मगर ये धीरे धीरे बढ़ता गया। और आज के डेट में इंटरिम गवर्नमेंट को बहुत बार लास्ट डेडलाइन देने के बाद भी वो लोग फेल किया है। वो लोग अपने तरफ से ये पेमेंट जो है ये नहीं किया है Adani Power को। तो नो डाउट ये जो प्लांट सेटअप किया गया था ये एक्सपोर्ट पर्पस, जिसके वजह से इस प्लांट में जितना भी प्रोडक्शन होता है 100% ये एक्सपोर्ट किया जाता है और इसीलिए अदानी का इस पावर प्लांट से जो प्रोडक्शन होता है वो Bangladesh को भेजा जा रहा था। अब आते हैं हम लोग का सेकेंड क्वेश्चन पे कि अगर अदानी सेवनटीन्थ नवंबर के बाद अपना इलेक्ट्रिसिटी जो प्रोड्यूस करते हैं वो बंद कर दे सप्लाई करना, at that point of time क्या ये Bangladesh और इंडिया का जो रिलेशन है इस पे इफेक्ट करेगा? नो डाउट प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें जब से इंटरिम गवर्नमेंट आया है तब से Bangladesh और इंडिया का जो रिलेशन है ये कुछ खास नहीं है। हम लोग बहुत बार देखे मोहम्मद यूनिस अपने तरफ से बहुत कुछ बोलता है, on the other side Mohammad Yunus अभी इंटरेस्टेड है यूएस के साथ और पाकिस्तान के साथ अपना जो रिलेशन वो ग्रो करने में, they are not interested in India. On the other side अगर देखा जाए प्रेजेंटली Bangladesh में एक ऐसा मूवमेंट चल रहा है कि हर किसी को समझाया जा रहा है भाई इंडियंस जो है और इंडिया जो है वो हम लोग का दुश्मन है। तो नो डाउट रिलेशन काफी खराब हो गया है और हो सकता है कि नियर फ्यूचर में ये उतना ज्यादा तरक्की ना करे। तो Adani Power अगर अपने तरफ से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बंद कर दे तो वो एग्जैक्टली हो सकता है कि Bangladesh का कुछ मीडिया अपने तरफ से रिप्रेजेंट करे कि इंडिया ने जानबूझकर Bangladesh को अंधेरा में ढकेल दिया। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए मेजर जो रीजन है कि भाई आप लोग पैसा नहीं दिए हो इतना दिन से, इतना बार रिक्वेस्ट भी किया गया, इतना बार आप लोगों को डेडलाइन भी दिया गया, वो भी आप लोग मतलब फॉलो नहीं किए, वो भी क्रॉस हो गया। ये सब कुछ उन लोग अपने तरफ से हाईलाइट नहीं करेगा, सिर्फ इंडिया को हाईलाइट करके कैसे इंडिया को Bangladesh का एनिमी रिप्रेजेंट किया जाए यही वो लोग करेगा। आगे जाके मुझे नहीं लगता कि ये एक ऐसा मैटर है जिसमें Bangladesh का और इंडिया का रिलेशन कुछ मतलब चेंज होगा, क्योंकि Bangladesh में ऑलरेडी बहुत तरह से मतलब जो Bangladesh है उन लोगों में एंटी इंडिया जो इमोशन है वो इंजेक्ट किया जा रहा है। हो सकता है कि ये एक और ऐड होगा। आगे जाके मुझको नहीं लगता कि एग्जैक्टली ये इंडियन गवर्नमेंट को कुछ फर्क पड़ेगा, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो हमेशा दूसरों का भलाई करता है और अदानी जो है एग्जैक्टली वो बिजनेसमैन है, वो अपना तरफ से बिजली भेजा है, उसको बिल पेमेंट करना था। Bangladesh अगर ये अफोर्ड नहीं कर पा रहा है तो प्रॉब्लम Bangladesh का है। ऐसा नहीं कि इंडियन गवर्नमेंट ने अचानक से जो बिजली का रेट है वो बढ़ा दिया, जिसके वजह से Bangladesh इसको अफोर्ड नहीं कर रहा है। बिजली का जो रेट था वो सेम रेट पे ही अदानी उसको सप्लाई किया, मगर उन लोगों ने बहुत दिन से ये बिजली का बिल पे नहीं किया। अभी अगर वो लोग पे नहीं करे तो बाई फोर्स अदानी को ये बंद करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो अदानी का जो पावर प्लांट है वो तो फ्री में नहीं चलता है, तो इसीलिए अदानी ने ये स्टेप लिया है। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे, क्या ये इंडियन डिप्लोमेसी या फिर Bangladesh और इंडिया का जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है उस पर कुछ इफेक्ट करेगा या फिर ये इंडियन डिप्लोमेसी का पार्ट है? अगर देखा जाए ये जो इंडियन डिप्लोमेसी है इसका पार्ट नहीं है। अगर हम लोग पास्ट में भी देखें, इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से डिफरेंट कंट्रीज को हमेशा हेल्प करता रहा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग ले लें मालदीव्स को, मालदीव्स ने क्या किया, इतना सब कुछ बोला, उन लोगों के जो मिनिस्टर था इतना सब कुछ ट्वीट कर दिया, उसके बाद भी इंडियन गवर्नमेंट मालदीव्स को हेल्प किया। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें भूटान में, भूटान में भी इंडियन गवर्नमेंट हेल्प किया। श्रीलंका में देखें, श्रीलंका में भी इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से हेल्प किया। इंडिया अपने सारे पड़ोसी को अपने तरफ से जो भी बेस्ट हो सकते हैं वो प्रोवाइड करता है। भले ही ये दूसरा बात है इंडिया ये सब कुछ कभी हाईलाइट नहीं करता है, या फिर इंटरनेशनल मीडिया में अगर देखें इंडिया ये सब कुछ ज़्यादा उतना मतलब हाईलाइट करना है उतना पसंद नहीं है। भाई काम करना है काम करो, उतना हाईलाइट या फिर उतना शोशेबाजी में इंडियन जो है एक या फिर इंडियन गवर्नमेंट है वो लोग इंटरेस्टेड नहीं है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Bangladesh का प्रॉब्लम ना हो, यही सोच के इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से नेपाल में एक हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट बहुत पहले ही बना दिया था। एग्जैक्टली इंडिया, नेपाल और Bangladesh के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था, जिस एग्रीमेंट में इंडियन गवर्नमेंट अपने पैसा से नेपाल में एक हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्लांट बनाया था। और अकॉर्डिंग टू दैट प्लान, मतलब उसमें जो एग्रीमेंट हुआ था उसमें यही कहा गया था कि ये जो इलेक्ट्रिसिटी है ये नेपाल जो है ये Bangladesh को भेजेगा, जिसके लिए नेपाल अपने तरफ से थोड़ा सा रेवेन्यू भी अर्न कर पाएगा और नेपाल का जो गवर्नमेंट का इकोनॉमिक सपोर्ट है वो बन जाएगा। On the other side Bangladesh को चाहिए था इलेक्ट्रिसिटी और यही इलेक्ट्रिसिटी Bangladesh अपने तरफ से यूज करेगा। तो ये सब देखते हुए हम लोग को ये तो क्लियर हो गया कि भाई इंडियन गवर्नमेंट का डिप्लोमेसी कभी ऐसा नहीं है कि भाई आप हम लोग को दुश्मन समझते हो इसलिए हम लोग भी आपको दुश्मन समझेंगे। इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से हमेशा अपने जो पड़ोसी के लिए बेस्ट होता है सब कुछ करता है, मगर एक्सेप्ट एक कंट्री है जिसको हम लोग कुछ हेल्प नहीं कर सकते क्योंकि वो कंट्री खुद का हेल्प ही नहीं करता। तो जो भी है ये आपको समझ में ही आ गया मैं किस कंट्री का बात कर रहा हूँ। अगर आपको समझ में आ गया तो कमेंट कीजिए। ऑन द अदर साइड हम लोग आ जाते हैं हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जिसमें मैंने आपको बोला था कि आगे जाके अदानी क्या करेगा। जब ये बिल इतना पेंडिंग हो रहा था at that point of time, अगर आप मेरे चैनल में पुराने हैं तो आपको पता ही होगा मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा था। इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से जो भी डॉक्यूमेंटेशन में चेंज करना था, मतलब ये जो अदानी का सेटअप है ये सेटअप बनाया गया था एक्सपोर्ट पर्पस, मतलब जितना भी यहाँ प्रोडक्शन होगा, जितना भी बिजली बनेगा, सारा कुछ एक्सपोर्ट किया जाएगा। तो इंडियन गवर्नमेंट जब देखा कि ऐसा ही इतना बड़ा बिल पेंडिंग है, Bangladesh में इंटरिम गवर्नमेंट आ गया और वो जो गवर्नमेंट का रवैया है वो कुछ ठीक नहीं लग रहा है, इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से पहले ही अपने तरफ से ये जो अदानी का सेटअप है इसका डॉक्यूमेंटेशन रिलेटेड जो चेंजेस करना था वो चेंज कर दिया। जो स्टेप लेना था इंडियन गवर्नमेंट को, जो भी काम करना था वो सब कुछ करके रखा है, जिससे आगे जाके अदानी का ये जो फैक्ट सेटअप है, ये सेटअप जो बिजली प्रोड्यूस करेगा, मतलब आपका 1600 मेगावाट्स, ये जो बिजली है ये इंडिया अपने आप में यूज़ कर लेगा, मतलब इंडियंस के लिए यूज़ होगा, ये इंडिया में ये बिजली जो है ये यूज़ हो जाएगा। तो ये जो सेटअप है ये पहले इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से करके रखा है, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट को पता था कभी ना कभी ये टाइम आ सकता है कि Bangladesh का जो हालत है वो ये बिल अफोर्ड नहीं कर पाएगा और एंड में जाके अदानी अपने तरफ से ये स्टॉप कर देगा। और अगर Bangladesh सेवन नवंबर के अंदर ये बिल पे कर देता है तो नो डाउट ये जैसे काम कर रहा था वैसे ही काम करेगा, आगे Bangladesh को ये जो बिजली है ये एक्सपोर्ट करता रहेगा। इसके अलावा अगर Bangladesh ये अफोर्ड नहीं कर पाता at that point of time Adani की तरफ से स्टेप लिया जाएगा और ये सारा बिजली जो है ये इंडिया में ही यूज हो जाएगा। तो अब आते हैं एग्जैक्टली Bangladesh का व्यू। अगर देखा जाए लास्ट टाइम जब अल्टीमेटम दिया गया था अदानी की तरफ से कि भाई ये लास्ट डेट है, इस डेट के अंदर आप लोग पूरा बिल जो है पे कर दो, अदरवाइज हम लोग बंद कर देंगे, Bangladesh अपने तरफ से एक पैसा भी नहीं दिया। उल्टा Bangladesh में इंटरिम गवर्नमेंट हो सकता है कि ऐसा कुछ रेस करे या फिर डिफरेंट टाइप ऑफ जो Bangladesh में एंटी इंडिया जो मतलब मीडिया है वो लोग अपने तरफ से ये सब पोस्ट करे, अरे भाई अदानी जो है वो तो बहुत चार्ज करता था इसलिए इतना बिल हो गया, वरना हम लोग को तो बहुत कम पैसे में मिलता था। आज के डेट में भी अगर देखें इंडिया के बहुत सारा ऐसे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो Bangladesh में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करता है। ऑन द अदर साइड अगर इंडियन गवर्नमेंट का ऐसे ही रवैया रहता कि एंटी Bangladesh रवैया रहता तो हो सकता कि इंडियन गवर्नमेंट ये भी बंद कर देता, मगर इंडियन गवर्नमेंट ने ऐसा कोई स्टेप नहीं लिया। ऑन द अदर साइड मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहूंगा कि अदानी और इंडिया एक नहीं है। इंडिया एक कंट्री है जिसमें एक बिजनेस हाउस है जो है आपका अदानी। तो अदानी जब बिजनेस करेगा तो ऑब्वियसली उसको अपना बिजनेस चलाने के लिए पैसा चाहिए। अगर कोई सोच रहा है कि भाई इंडियन गवर्नमेंट हम लोग को इतना हेल्प कर रहा है तो अदानी भी हेल्प करेगा, तो ये ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशन हो गया। अदानी एक बिजनेस है, वो जैसे बिजनेस का उनका रूल्स है उस हिसाब से वो रन करेगा। फ्री में वो इलेक्ट्रिसिटी बांट नहीं सकता कोई भी और कंट्री को। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इंडियन गवर्नमेंट हो सकता है कि आगे जाके अदानी के साथ बात करे या फिर ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करने का कोशिश करे, मगर उसमें भी एक मेजर फैक्टर है, मेजर फैक्टर है कि Bangladesh का रवैया, Bangladesh कैसे इस बात को लेता है या फिर इस बात का कितना पतंगर बनाया जाता है Bangladesh में, या फिर Bangladesh का जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो कैसे इसको हैंडल करता है या फिर इंडिया को रिक्वेस्ट करता है या नहीं। उसके बाद हो सकता है कि इंडियन गवर्नमेंट अपने तरफ से आगे जाकर स्टेप ले। अगर ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन आता है या फिर ऐसा कुछ न्यूज़ आता तो मैं आप लोग के लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। इस रिलेटेड ही एक पुराना वीडियो भी चैनल में है, अगर आप चाहे तो आप जाके देख सकते हैं। ऑन द अदर साइड अगर आपको ऐसा ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना अच्छा लगता है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में जाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो सोच है, आपका जो टेस्ट है, आपको क्या अच्छा लगता है, क्या देखना पसंद है, ये सब कुछ उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। इसके अलावा भी मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियो जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।